आपका पहला सवाल है, भारत के कौन से राष्ट्रपति अखबार बेचते थे? आपके ऑप्शंस है A Mahatma Gandhi, B Narendra Modi, C Manmohan Singh, D APJ Abdul Kalam. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी एपीजे अब्दुल कलाम। आपका दूसरा सवाल है, दिवाली में पटाखे जलाने की परंपरा किस देश ने शुरू की थी? आपके ऑप्शंस है ए भारत, बी चीन, सी श्रीलंका, डी जापान। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी चीन देश से। आपका तीसरा सवाल है, पार्ले जी बिस्किट किस देश की कंपनी है? आपके ऑप्शंस है ए चीन, बी श्रीलंका, सी नेपाल, डी भारत। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी भारत। आपका चौथा सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो 30 फीट तक छलांग लगा सकता है? आपके ऑप्शंस है ए घोड़ा, बी हिरण, सी चीता, डी कंगारू। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी कंगारू। आपका पांचवा सवाल है, कौन सा जीव अपने पूरे जीवन काल में एक बार भी नहीं सोता? आपके ऑप्शंस है ए चींटी, बी केचुआ, सी बिच्छू, डी मेंढक। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए चींटी। आपका छठा सवाल है, सास बहू मंदिर किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शंस है ए रायपुर में, बी ग्वालियर में, सी झांसी में, डी मणिपुर में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी ग्वालियर में।
आपका सातवां सवाल है, मोतियों का देश किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शंस है A Berlin, B Netherland, C Switzerland, D Scotland. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बर्लिन। आपका आठवां सवाल है, माचिस को हिंदी में क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस है ए आगजालक, बी संसार भाष, सी दियासलाई, डी दियाबाती। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी दियासलाई। आपका दसवां सवाल है, इंसानों ने सबसे पहले किस फल को खाया था? आपके ऑप्शंस है ए आम, बी अमरूद, सी सेब, डी खजूर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी खजूर। आपका ग्यारहवां सवाल है, भारत में सोने की खान कहाँ पर है? आपके ऑप्शंस है A Karnataka, B Maharashtra, C Delhi, D Gujarat. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए कर्नाटक। आपका तेरहवां सवाल है, शादी करने की शुरुआत किस देश ने शुरू किया? आपके ऑप्शंस है A America, B Bharat, C चीन, डी इंडोनेशिया। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी भारत। आपका चौदहवां सवाल है, स्वामी विवेकानंद जी का मुख्य नाम क्या था? आपके ऑप्शंस है A Narendranath, B Vivekananda, C Vivekananda Dutt, D Narendranath Dutt. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी नरेंद्रनाथ दत्त। आपका पंद्रहवा सवाल है, स्वच्छ भारत अभियान कब आरंभ हुआ? आपके ऑप्शंस है ए एक अप्रैल 2015, बी 9 दिसंबर 2014, सी 2 अक्टूबर 2014, डी 26 जनवरी 2015।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 2 अक्टूबर 2014। आपके लिए सवाल है, गौतम बुद्ध को बोध गया में किस वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ? आपके ऑप्शंस है ए आम के, बी केले के, सी पीपल के, डी नीम के। दोस्तों, इसका सही जवाब आप लोग कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।